हेलो फ्रेंड्स आज लोग आज हम लोग बात करेंगे तारालक की कुट्टी के डिफ्रेंशिएशन के बारे में हमारे पास पहली कुट्टी है यहां पे एंसी कुट्टी ग्रे जिसका कोड अपने सिस्टम में रहता है जिसका बेज नाइक्रो सेलिएस रहता है और इसकी अप्लिकेशन आप वूडन एंड मेटल सर्फेस पे कर सकते हैं और यह एकी कौलिटी में अविलेबल रहता है जिसका यूज है कोई भी वूडन पाउर मेटल सर्फेस के अंदर रहते हैं और इसको फील करने के लिए पुट्टी का यूज कर सकते हैं एस वेल एस सर्फेस पेपरेशन के लिए यूज होता है इसका सेंडेबिलिटी टाइम वन अवर के बाद का रहता है और यह ग्रेशेड में अविलेबल है यह आप अपलाई पुट्टी नाइफ और स्प्रे की मदद से कह सकते हैं और इसमें सिंगल पैक होने के वज़ा से पॉट्लाइफ नहीं होता है यह बेसिकली 25 kg, 5 kg, 1 kg, 500 g और 200 g अविलेबल रहता है सो अपने को इसमें समझना है कि यह अल पुट्टी का डिफ्रेंशेशन क्या है कोई सी पुट्टी कहां पर यूज करनी चाहिए अगर आपको स्वाल्वन बेस सिस्टम चाहिए तो आप एंसी पुट्टी, अपोक्सी पुट्टी, लाइट बड़ी फिलर, आटो लाइट ब को आपको चाहिए तो आप वाटर बेस पुट्टी का यूज कर सकते हैं, सो सॉलवन बेस सिस्टम के अंदर हमारे पास दूसरी पुट्टी है अपॉक्सी पुट्टी जिसका कोड है 0105 यह सॉलवन फ्री प्रॉड़क्ट है, टू पके रेशियो में आती है, वन इस्टु पुट्टी अपलाय करने रहती है, यह वूड, मेटल, स्टोन, एफापी, अलुम, नॉन मेटल, यह सब सबस्ट्रेक्स पर आप इसको अपलाय कर सकते हैं, और इसका भी पॉपर्पर्स देंट एंड सफेस्ट प्रिपरिशन के लिए होता है, आप देंट को फील कर सकते हो, पत्रेक्स पत्रेक्स हैं, यह सफेस्टी कर दोने के लिए नुटू अईगी कामीकल रहती है, तो इसकी संडिबिलिटी भी बहुत हाद रहती है, ऐ दो इसके एगर चैatory अपोनी अब्लिक्रों करनी है तो यह आप कर सकते हैं, and there are many more applicants, इसके बॉत सारी यूजेज हैं, यह आप 6 गंटे के बाद इसकी संडीबिलिटी रहती है, इसके 3 इंसेड अवेलेबल, black, gray and white, और यह आप अपलाई कर सकते हैं, पॉतलाइब का मतलब है, बेज और हार्डनर को मिक्स करने के बाद, आपको इ इसका pack size 10 kg, 1 kg and 500 g का रहता है, उसके बाद में हमारे पास light weight body filler and auto light weight body filler, दोनों first variant and second variant, जो पहला बाला है 0111 light weight body filler, वो first quality product है, जो अगें वो भी दोनों solvent free product है, तूपक के ratio में आते हैं, 980 g इसका base रहता है, 20 g इसका hardener रहता है, यह आप wood, metal, stone and FRP substrate पे लगा सकते हैं, जो lightweight body filler है, उसकी better sustainability रहती है, पेरेज, auto lightweight body filler की medium sustainability रहती है, दोनों में buttery effect आती है, smooth finish है, और इसमें fine fillers यूज़ किये हो जाए, so polyester putty and auto light polyester putty से यह better finish दे पाएगी, इसका purpose भी dynes और surface preparation के लिए रहता है, और यह mainly लोग market में automotive segment में, like best body parts के dynes feel करने के लिए यूज़ करते हैं, यह इसकी 15 minute की ascendability reggae, so this is very fast drying product, और इसका off-white shade रहता है, यह फुटी knife के help से आप यूज़ कर सकते हैं, इसका pot life गार्द कम रहता है, 2-3 minutes after mixing, base and hardener आपको यूज़ कर लेना पड़ेगा, और इसका 1kg pack size में available होती है, उसके बाद में polyester putty and autolight polyester putty, so polyester putty is the first grade and autolight polyester putty is the second grade, क्योंकि polyester putty की soft sundability रहती और autolight medium sundability रहती, same solvent free product है, same ratio है, mood, metal, stone, FAP, such रहती है, purpose भी dance और surface preparation के लिए रहता है, automotive segment members body parts पे बहुत ज्यादा चलता है, 15 minutes का fast drying off-white, putty knife, 2-3 minutes of pot life, so यह चारों की अलग-अलग differentiation मैंने जैसे बताया, कि lightweight body filler is the best product, जैसकी better sundability है, autolight रहती है, butter effects, smooth finish, and then autolight and polyester putty की soft and medium sundability रहती है, उसके बाद में water-based wool putty है, जिसका core है 0115, यह water-weight acrylic के मज़न से बनाया जाता है, और यह wooden surface पे आप खाली अप्लाय का सते है, इसका purpose भी dance और surface preparation के लिए ही रहता है, यह basically eco-friendly product है, क्योंकि इस पे water का use होता है, यह greener environment में help करता है, यह suggest करते है, अगर आपको putty to top coat water-based system apply करना है, तो आपको water-based wool putty का use करना चाहिए, और इसका sentibility time भी काफी अच्छा है, two hours के बाद आप इसको send कर सकते हैं, इसके shades भी काफी सारे available हैं, जैसे यहां पे mention की होए, Sheda, Rebony, Chara, Mogni, Maple, Natural, Auk, Pine, Teak, Walnut and White, और इसकी आप application tools की बारे में बात करें तो आप putty knife and spray की मदद से आप इसको apply कर सकते हैं, यह water channel होता है, तो आपको solvent इसमें use नहीं कर सकते हैं, और यह 1 kg and 500 g में available है, Thank you.